जय दादी के दोस्तों, रामदेव जी की जो धोख या जात है वो भादो सुदी दसवीं के दिन दी जाती है दोस्तों, क्योंकि आज के दिन ही बाबा ने समाधि ली थी। भादव की जो दसवीं आई थी, यानी पूर्णिमा से पहले जो दसवीं आई थी, उसी दसवीं को बाबा ने समाधि ली थी। तो उस दिन को हम लोग समाधि दिवस के रूप में याद करके और जो भी रामदेव बाबा के भक्त हैं वो घर पर उनकी जात या धोख देते हैं। कोई कोई मंदिर में भी जाते हैं और यदि किसी की मन्नत मांगी हुई रहती है तो वो रुणिचा जाकर भी उनकी जात और धोख देख कर आते हैं दोस्तों। इस तरह से रामदेव बाबा की तो बहुत सारे पर्चे हैं जो साक्षात बाबा अपने पर्चे देते हैं दुनिया में। उन्हीं में से एक सच्चे पर्चे का मेरे मेरे चैनल पर भी एक वीडियो है, तो आप जाकर देख सकते हैं। और मैं इस वीडियो में आपको जानकारी दे रही हूँ कि बाबा की जात किस तरह से जीत जाती है घर पर। तो उसके लिए आप एक पाटे पर लाल कपड़ा बिछा लीजिए। अगर आपके पास रामदेव बाबा का फ़ोटो है तो ठीक है, अदरवाइज़ आप इंटरनेट से भी निकाल के और उसका जिरोक्स वो प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं। उनको आप विराजमान करवा के उनके पास जल का लोटा भर के रख दीजिए दोस्तों। रोली, चावल, फूल और मूली ये सब रख लीजिए। बाबा की चूरमा का भोग लगता है दोस्तों, तो आपको उस दिन घर में चूरमा ज़रूर बनाना चाहिए। नारियल चढ़ाया जाता है बाबा के, तो आप नारियल भी मंगवा के पहले ही रख लीजिए पधारने के लिए। और फिर उसके बाद में दोस्तों बाबा के रोली चावल से टीका करके मोली चढ़ाते हैं, फूल चढ़ाते हैं। और जो आपने कटोरी में जो भी चूरमा बना रखा था उसको एक प्याला या कटोरी में रख के और जो नारियल आपने पधारा था वो रख के और बाबा के धोख खाते हैं दोस्तों। और सभी लोग बाबा के आगे हाथ जोड़ते हैं। और अगर आपको जोत लेने का मन है तो ये तो हो गई धोख बात दोस्तों कि आपको अगर सिंपल सिर्फ धोख देना है तो इस तरह आप बाबा को भोग लगा सकते हैं। मगर अगर आपको जोत लेना है तो वो जो कंडे होते हैं बड़कुल्ले के, उनको आप प्रज्वलित करके उनके अंदर घी से चार बार जोत दी जाती है दोस्तों। चार बार घी से मतलब चम्मच से चाहे आप थोड़ा थोड़ा ही डालें, डाली जाती जब अग्नि प्रज्वलित हो जाती तब। और उसमें एक बार चूरमा और एक बार थोड़ा सा नारियल भी घी के साथ रख के दिया जाता है बाबा। ऐसा हम लोग मानते हैं कि जब भी कोई हम लोग जोत लेते हैं तो अग्नि जब प्रज्वलित होती है तो उसमें जो भी भगवान रहते हैं वो साक्षात हम लोग को दर्शन देते हैं और हमारे भोग को तुरंत तुरंत ग्रहण करते हैं। इसलिए अगर आपको जोत लेने का मन है तो आप उसमें एक बार चूरमा और एक बार नारियल ज़रूर डालें। फिर उसके बाद दोस्तों अपने भी टीका निकालें और रामदेव बाबा के आगे धोख देकर नाक रगड़कर बहुत सारी माफ़ी मांगे और आपकी जो भी मन्नत हो वो आप मांगे बाबा से, बाबा ज़रूर पूरी करते हैं, क्योंकि बाबा के पर्चे बहुत सच्चे होते हैं दोस्तों। बहुत सारे चमत्कार हैं बाबा के।
इससे आप रामदेव जी का जो जुम्मा है वो अगर आप सुनेंगे तो आपको समझ में आएगा कि बाबा कितने सच्चे पर्चे देता है। आपको मेरी जात और धोख की जानकारी कैसी लगी दोस्तों, मुझे कमेंट बॉक्स पर ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक के बटन को दबा दीजिएगा और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दीजिएगा। जय दादे की।